दोस्तों, बीते कुछ दिनों से आप लोग देख रहे होंगे कि marvel स्टूडियोज की तरफ से लोकी की काफी हाइप बढ़ गई है। उसके अलावा दोस्तों, कल की डेट में हम लोग को ब्लैक विडो के कई trailer देखने को मिले और ये भी पता चल गया कि टिकट्स भी सेल होने वाली है। लेकिन दोस्तों, इन सब के अलावा अभी भी spiderman 3 की हाइप बनी हुई है, क्योंकि अभी तक लोग फर्स्ट लुक का वेट कर रहे हैं। लेकिन आज मेरे पास एक ऐसी अपडेट है जो एकदम यूनिक है और बताए कि इसका trailer कब आ सकता है, और साथ ही मैं कुछ ऐसे सुपर विलन की मैं बात करूंगा स्पाइडरमैन का साथ देंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। तो दोस्तों, कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि अगर आप तीनों एपिसोड को कंपेयर करेंगे, चाहे वांडा विजन, फैल्कन या फिर लोकी, आपको कौन सी टीवी सीरीज़ का पहला एपिसोड सबसे अच्छा लगा। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों, हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। यहाँ पे सबसे पहले आते हैं हम लोग विलन के टॉपिक पे। आप लोग को तो पता होगा ना कि यहाँ पे जो मेन विलन होने वाला है वो ग्रीन गॉब्लिन है, और वो हम लोग के यूनिवर्स का नहीं होगा बल्कि टॉबी मैगवायर के यूनिवर्स का होगा। लेकिन अब यहाँ पे अगर आप लोग नोटिस किए होंगे, स्पाइडरमैन पार्ट 1 में वो काफ़ी इंजर्ड हो गया था अपनी डेथ से पहले। अगर मान लीजिए वो टेलीपोर्ट होता है tom holland के यूनिवर्स में, तो उसके पास इतनी पावर नहीं होगी कि उससे फाइट कर पाएगा। तो यहाँ पे उसके पास दूसरा ऑप्शन होगा, वो चाहे तो किसी तरह डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस के साथ मिलके ऐसा केमिकल फिर से बना सकता है तो किसी और पर्सन को देगा जो बाद में बन जाएगा अगला ग्रीन गॉब्लिन। tom holland के यूनिवर्स में आने के बाद उसका आधा काम तो मिस्टीरियो ने कर दिया था स्पाइडरमैन 2 में। अब आप लोग सोचेंगे कैसे, अगर वो इस यूनिवर्स में आया है तो जाहिर सी बात है स्पाइडरमैन को खोजेगा, उसकी असली आइडेंटिटी का पता लगाएगा। लेकिन वो काम तो ऑलरेडी मिस्टीरियो कर चुका है, इसलिए उसको इतनी मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, लेकिन उसे ये पता चलेगा कि उसे ग्रीन गॉब्लिन किसे बनाना है। असल में दोस्तों, आप लोग देखेंगे जो नेट के जो एक्टर हैं उन्होंने अपना बॉडी वेट काफ़ी लूज़ किया है, यानी वो अगले ग्रीन गॉब्लिन बनने वाले हैं। नहीं दोस्तों, वो बनेंगे हॉब गॉब्लिन। जी हाँ, यहाँ पे क्या हो सकता है, जो स्पाइडरमैन टॉबी मैगवायर के यूनिवर्स का ग्रीन गॉब्लिन है वो डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस के साथ मिलके एक डिवाइस बनाएगा जिसे हम लोग कहते हैं ग्लाइडर, और कुछ केमिकल बनाएगा जिससे वो नेट को कम्प्लीटली चेंज कर देगा हॉब गॉब्लिन में, और बाद में जाके पीटर पार्कर नेट से फाइट करेगा। यानी दोस्तों, जो पीटर पार्कर की फाइट होगी वो स्पाइडरमैन 1 के ग्रीन गॉब्लिन से नहीं होगी, बल्कि अपने दोस्त से होगी जो ग्रीन गॉब्लिन में कन्वर्ट हो चुका है। अब दोस्तों, सुनने में काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। अगर आप लोग नोटिस करेंगे तो पीटर पार्कर के जितने भी दोस्त हैं वो आज नहीं तो कल ग्रीन गॉब्लिन में कन्वर्ट ज़रूर हुए हैं। चाहे हम लोग बात करें हैरी ऑसबॉर्न की, जो कि हुआ था spiderman 3 में, उसके बाद द अमेजिंग स्पाइडरमैन 2 में भी यहाँ पे ग्रीन गॉब्लिन हम लोग को दिखाई दिया था। लेकिन दोस्तों, अब यहाँ पे marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में कोई हैरी ऑसबॉर्न नहीं है, लेकिन हाँ, पीटर पार्कर का एक दोस्त है जिसका नाम नेड है और वही बन सकता है अगला ग्रीन गॉब्लिन। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है, क्या इसी की डेथ हो जाएगी मूवी में एंड में? क्योंकि दोस्तों हो सकता है अनइंटेंशनली पीटर पार्कर उसको ख़त्म करते और यहाँ पे वो बाद में काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाए। लेकिन दोस्तों, मैं नहीं चाहता कि इतनी ज़्यादा सैड एंडिंग हो spiderman 3 की, बल्कि यहाँ पे अगर किसी की डेथ होनी चाहिए तो उस ग्रीन गॉब्लिन की होनी चाहिए जो कि टॉबी मैगवायर के यूनिवर्स से आया है। और यहाँ पे मुझे थोड़ा डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस के नेचर में भी डाउट लग रहा है। पहले तो उन्होंने स्पाइडरमैन की आइडेंटिटी देखी थी स्पाइडरमैन 2 में, उसके बाद वो खुद डिसाइड करते थे कि वो एनर्जी बॉल को पानी के अंदर ले जाएंगे, अपना सेक्रीफाइस करके दुनिया को बचाएंगे। फिर अचानक उनके साथ ऐसा क्या हो गया कि वो आगे जाके स्पाइडरमैन के यूनिवर्स में आके ईविल हो जाएंगे और ग्रीन गॉब्लिन का साथ क्यों देंगे। नहीं नहीं दोस्तों, यहाँ पे एक और अपडेट आ रही है जो कि रिलेटेड है टॉबी मैगवायर के स्पाइडरमैन से। कहा यह जा रहा है कि हम लोग को इस मूवी में उनकी डॉटर भी दिखाई देगी जिनका नाम है मे पार्कर। अब यहाँ पे इनका नाम मे इसलिए रखा गया है क्योंकि इनकी जो आंट में है उनकी याद में ये नाम बनाया गया है। यहाँ पे उनकी डेथ हो गई है ऑलरेडी उस यूनिवर्स में, तो यहाँ पे ये सब काम होता है। लेकिन अगर इनकी डॉटर आ रही है तो क्या वो अगले स्पाइडर वुमन बन जाएगी? दोस्तों अगर आप लोग ध्यान से देखें, हिसाब से जैसे दिन बीत रहा है इनके कैरेक्टर्स भी बढ़ जा रहे हैं। इसका मतलब क्या है, अगर ऐसा ही चलता रहा तो spiderman 3 जो मूवी होगी वो एटलीस्ट 4 से 5 घंटे की होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप लोग 2 घंटे में इतने सब कैरेक्टर को कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, ज़रा सोचने वाली बात है। तो मेरे हिसाब से अगर ये मूवी एक्चुअली में एवेंजर्स एंड गेम की लेवल की बन रही है तो एटलीस्ट ये 3 घंटे की होनी चाहिए और यहाँ पे कैरेक्टर जस्टिफिकेशन भी होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे स्पाइडरमैन के कैरेक्टर पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए जो कि है tom holland का, क्योंकि स्टोरी उसी के अराउंड घूम रही है। हाँ मैं मानता हूँ कि बाकी स्पाइडरमैन भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे पहले कंफर्म हो चुका है ये कोई स्पाइडरवर्स मूवी नहीं है, बल्कि यहाँ पे बाकी तो स्पाइडरमैन का सिर्फ केमियो होगा और आगे जाके एक अलग सेपरेट स्पाइडरवर्स मूवी बन सकती है एक या दो पार्ट में। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं उस सुपर विलन की जो आखिरकार पीटर पार्कर का साथ दे सकता है। जी हाँ दोस्तों, वो और कोई नहीं बल्कि है वल्चर। आप लोग को याद होगा स्पाइडरमैन होम कमिंग मूवी में उसने वल्चर की जान बचाई थी और यहाँ पे वल्चर ने भी स्कॉर्पियन को पीटर पार्कर की रियल आइडेंटिटी नहीं बताई थी, जिसके बाद हुआ क्या, हम लोग को लग रहा है कि वल्चर एक अच्छा आदमी बन गया है। अब यहाँ पे क्या पता वो जेल से आज़ाद हो जाए और पता चले कि पीटर पार्कर मुसीबत में, तो हो सकता है उसका केमियो हो जाए इस मूवी में और पीटर पार्कर को बचाने की कोशिश भी करे। लेकिन हाँ, हमें नहीं लगता कि जो बाकी सुपर विलन होंगे जो अलग यूनिवर्स से आए उनका ये साथ देगा। तो यहाँ पर दोस्तों एक और हिंट मिली थी हम लोग को मॉर्बियस के trailer में, जब हम लोग ने वल्चर को वहाँ पे देखा था, यानी कि उन एक्टर को। अब यहाँ पर बहुत लोगों का ये भी मानना है कि वल्चर, मॉर्बियस, वेनम सब एक दूसरे से कनेक्टेड है और आगे जाके एक अलग टीम बना रहे हैं। तो क्या पता जिस समय मॉर्बियस जेल में हो उस समय वल्चर भी हो और जेल से भागने में उसकी हेल्प कर रहा हो और बाद में जाके वो लोग टीम अप होते हैं। लेकिन दोस्तों ये यूनिवर्स तभी कनेक्ट होगा जब हम लोग एक्चुअल में मॉर्बियस देखेंगे या फिर हम लोग को दिखाई देगा वेनम लेट there be carnage का पोस्ट क्रेडिट सीन। लेकिन अगर हम लोग सिर्फ बात करें spiderman 3 की, तो यहाँ पे वल्चर को कुछ समय के लिए अच्छा दिखाया जा सकता है। मेरे हिसाब से दोस्तों वल्चर के इंटेंशन इसलिए अभी अच्छे हैं क्योंकि वो नहीं चाहते कि बाकी यूनिवर्स के सुपर विलन आके उसके यूनिवर्स में इंटरफेरेंस करने की कोशिश करे, इसलिए वो पीटर पार्कर की हेल्प कर रहा है। लेकिन जैसे सुपर विलन अपनी यूनिवर्स में चले जाएंगे, चाहे पीटर पार्कर की वजह से या डॉक्टर स्ट्रेंज की वजह से, वो वापस हो सकता है पीटर पार्कर का एनिमी बन जाए। दोस्तों हम लोग समझ लेते हैं कि spiderman 3 का trailer अब तक क्यों नहीं आया, हम लोग को फर्स्ट लुक क्यों नहीं देखने को मिल रहा है। तो इसका आंसर है लोकी की टीवी सीरीज़।
आप लोग ने लोकी के एपिसोड वन में देखा होगा कि जब टाइम वेरिएंस अथॉरिटी का ओरिजिन बताया जा रहा था तो यहाँ पे ये समझाया गया था कि अगर कोई अपनी रियलिटी को ब्रेक करता है तो उससे अलग टाइमलाइन क्रिएट हो जाती है, जिससे मल्टीवर्स का खतरा हो जाता है। और यहाँ पे हम लोग को यही देखने को मिलेगा spiderman 3 में, अगर एक्चुअली में बाकी दो स्पाइडरमैन आते हैं और यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज का इन्वॉल्वमेंट है तो यानी कि लोकी के जो कैरेक्टर हैं जिनका नाम टॉम हिडलसन है, उन्होंने ये कहा है कि यहाँ पे जो एक्चुअल मल्टीवर्स का जो सीन है वो हम लोग को एपिसोड 4 या 5 में दिखाया जा सकता है। यानी जब तक हम लोग वो एपिसोड नहीं देख लेते तब तक हो सकता है शायद हम लोग को बाकी स्पाइडरमैन का फर्स्ट लुक ना देखने को मिले और वो एपिसोड आने में जुलाई लग जाएगा। ब्लैक विडो भी आ जाएगी थिएटर्स में, एकदम परफेक्ट टाइमिंग होगी spiderman 3 no way home के trailer के आने के लिए। अब वैसे दोस्तों स्पाइडरमैन 2 में भी दिखाया गया था कि मल्टीवर्स से मिस्टीरियो आ रहा है, वो असल में बस एक कहानी थी जिसे मिस्टीरियो ने बनाया था। ये सबको रियलिटी में कन्वर्ट करने का समय आ गया है, यानी कि एक्चुअल मल्टीवर्स हम लोग को दिखाई देगा। और यहाँ पे एक और अपडेट ये आ रहा है कि एमा स्टोन जो कि ग्वेन स्टेसी का रोल प्ले की थी द अमेजिंग स्पाइडरमैन मूवी में, उन्होंने ये साफ कह दिया है कि वो spiderman 3 मूवी में नहीं है। यानी दोस्तों अगर हम लोग को यहाँ पे जो किसी ऑल्टरनेट रियलिटी के स्पाइडरमैन को काफ़ी डिटेल से दिखाया जाएगा तो टॉबी मैगवायर का होगा। हाँ, एंड्रू गारफील्ड के यूनिवर्स से वो आ रहा है, लिजर्ड आ रहा है, राइनो आ रहा है और यहाँ तक कि जो मेन कैरेक्टर है इलेक्ट्रो वो भी आ रहा है। लेकिन अगर हम लोग बात करें जैसे उसके दोस्त हैरी ऑसबॉर्न की जो ग्रीन गॉब्लिन बन चुका था या फिर ग्वेन स्टेसी की जिसकी डेथ हो गई थी, तो उनके बारे में अभी तक कोई डिटेल नहीं आई है। लेकिन दोस्तों एक स्पाइडरमैन और है जिसके बारे में पता नहीं क्यों कोई बात नहीं कर रहा है। मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पे माइल्स मोरालेस की। यानी दोस्तों ये जो स्पाइडरमैन है ये एग्जैक्टली उस यूनिवर्स से आएगा जहाँ पे ओरिजिनल पीटर पार्कर की डेथ हो जाएगी। मैं तो ये चाहता हूँ हाँ ये आए, ये केमियो डिजर्व करता है, लेकिन ये टॉबी मैगवायर के यूनिवर्स का ना हो, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो हम लोग को वो स्पाइडरमैन कभी देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी spiderman 3 के विलन से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपके क्या व्यूज इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यू जरूर कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगी।